दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। Find two numbers whose sum is 27 and product is 182। देखिए आपको ऐसे दो नंबर बताने हैं जिनका सम कितना है 27 है और प्रोडक्ट कितना है 182 है। तो मान लेते हैं लेट द फर्स्ट नंबर, पहला नंबर क्या है x है। लेट द अदर नंबर, दूसरा नंबर कितना होगा। देखिए अगर दो नंबर का सम 27 है तो एक नंबर x होता है, दूसरा नंबर क्या होगा। दोस्तों सम हमें देखिए क्या देता है कि अगर आपके पास दो वेरिएबल यहाँ पे हैं, दो चीज़ें आपको यहाँ पर वेरिएबल फॉर्म में दी हुई हैं, लेट्स से फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर, उनको आप सिंगल वेरिएबल x में ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप एक को x मानते हैं दूसरे को 27 माइनस एक्स मान लेते हैं, जित, जितना उनका सम है उसमें से उसको माइनस कर देते हैं, तो ये बेनिफिट मिल जाता है। तो कहीं भी आपको सम दिखे किसी भी दो क्वांटिटी का, तो फर्स्ट को आप x मान लिए, दूसरे को आप लेट से यहाँ पर जैसे 27 माइनस एक्स माना है, सम का माइनस कर दीजिए फर्स्ट वेरिएबल में से, दोनों चीजें आपके पास हो गई। अब स्टेटमेंट क्या है, प्रोडक्ट क्या है इन नंबर का 182, तो प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, इन नंबर्स का प्रोडक्ट है 182। तो अगर ऐसा देखें तो प्रोडक्ट क्या है eight x into twenty seven minus x क्या है 182। ये देखिए 27x minus of x square is equal to 182। Simplify करिए, x square minus of 27x plus of 182 is equal to 0। ठीक है जी, सिंप्लीफाई करिए इसको, एक्स स्क्वायर फैक्टराइज फॉर्म में करेंगे, 14 और 13 इसके देखिए सिंपल फैक्टर यहाँ बनते हैं, plus of 182 is equal to 0। ये देखिए x कॉमन लीजिए, x minus four minus fourteen है, माइनस ऑफ थर्टीन ले लीजिए, x minus फोर्टीन है, इज इक्वल टू जीरो। क्या आएगा यहाँ पे, x माइनस फोर्टीन कॉमन आ जाएगा और x माइनस थर्टीन यहाँ आ जाएगा। सिंप्लीफाई करेंगे इसको तो x इक्वल टू फोर्टीन और थर्टीन। तो यहाँ पर आप देखिए अगर आप एक नंबर को 14 मानते हैं तो दूसरा क्या होगा 13, सिंपल सी बात है। तो अगर हम लेट से फर्स्ट नंबर बोल देते हैं 14 है तो दूसरा नंबर क्या होने वाला है 27 minus fourteen is equal to thirteen आएगा। अगर हम फर्स्ट नंबर 13 बोलते हैं दूसरा नंबर क्या होने वाला है 27 minus of thirteen is equal to fourteen। तो यहाँ सॉल्यूशन लिख सकते हैं इसका यहाँ पे कि फर्स्ट नंबर क्या है, लेट से इसको 14 बोलते हैं तो अदर नंबर क्या हो गया, अदर नंबर यहाँ पे 13 हो जाता है। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं।